हेलो दोस्तों स्वागत आपका मेरे चैनल हिमाचल प्रदेश online study point पर दोस्तों आज की वीडियो रहेगी कोई भी job के regarding कोई भी update नहीं है ना ही कोई result के regarding update रहेगी तो दोस्तों आज हम लोग एक बहुत बड़ी मुहीम के बारे में बात करेंगे HP पुलिस के बारे में तो दोस्तों बहुत से candidate भी daily message करते हैं ठीक है text message करते हैं या फिर WhatsApp पर या फिर YouTube पर साथियों comment भी करते हैं कि सर हमारी भरती कब तक आएगी हमाचल प्रदेश पुलिस के साथियों बहुत सारे candidate भी overage होने वाले हैं तो उनका भी क्या होगा and notification क्यों नह रही है क्या कारण है कि notification आप लोगों की क्यों नहीं आ रही है और HP government भई क्या कर रही है जेराम ठाकुर जी ने भी 2019 में साथियों 2019 में इन्हों ने बोला हुआ था कि आप लोगों की notification जल्दी देखने को मिल सकती है लेकिन अभी तक कोई भी notification के बारे में कोई भी update नहीं है ठीक है तो हम सब कुछ discuss करेंगे इसी वीडियो में तो आप लोगों ने भी जबदस तरीके से वीडियो को भी like करना है ठीक है लाइक का गो रहेगा 200 like ठीक है आप लोगों ने भी like करना है और ज़्यादे से ज़्यादे वीडियो को भी share भी करना है ताकि जो भी candidate भी HP police की preparation कर रहे हैं उनके पास जुरूर यह वाली वीडियो पहुंच जाए तो चलिए दोस्तों आज की जबदस्त वीडियो को शुरू करते हैं तो इसे के साथ मैं आप लोगों को भी बता देता हूँ HP police के regarding हमारे साथियों paid group चले हुए हैं ठीक है आप लोगों को यहाँ पर नीचे नमबर दिखाई दे रहा होगा आप लोगों ने भी WhatsApp पर message जरूर करना है आप लोगों को ग्रूप में include कर दे जाएगा only भी 50 रुपीज फीस रहेगी बिल्कुछ जवरदस्त content आप लोगों को provide करवाया जा रहा है तो दोस्तों अब हम topic पर आते हैं साथ हों जेराम ठाकुर जी ने भाई 2019 में बोला हुआ था कि हमाचन पदेश police की भरती आएगी लेकिन 2020 करोना की बज़े से गुजर गया 2021 भी मार्च महिना चल रहा है तो आप लोगों की notification कब आएगी इतना time लग गया है भी notification आने का भी कोई भी government भी excuse भी नहीं दे रही है ठीक है नहीं तो कोई न कोई इनका मंतरी होता है वो कुछ न कुछ तो भी बताता है लेकिन इन्होंने कुछ भी नहीं बताया है कल ही दिन में ठीक है बजट पेश हो रहा था तो साथियों उसमें उम्मीद थी कि ये कुछ न कुछ भी बोलेंगे मैं मानता हूँ कि ये वाली भरती थी वो पिछले साल ही पास होगी थी लेकिन अभी तक notification नहीं आया है तो भी कब आएगा notification ठीक है इतना time हो गया जो भी candidate भी overage हो गए है वो हो गए है परिशान ठीक है simply बात यहां तक आती है कि वो हो गए है बिलकुल परिशान क्योंकि भरती नहीं आ रही है क्या वो भी फोर्म को apply कर पाएंगे ठीक है इतना time हो गया है वो overage हो गया है कम से कम साथियों 10,000 के क्रीब जो candidate है वो overage हो ज काफी student भई बिल्कुल आक्रोशित हैं ठीक है जिस परकार government भई behave कर रही है तो बिल्कुल जेराम ठाकुर जी की सरकार को भई कुछ ना कुछ तो जवाब देना पड़ेगा कि हमाचल प्रदेश पुलिस की भरती कब तक आएगी ये कुछ में नहीं बता पा रहे हैं बजट भी आ गया सब कुछ आ गया लेकिन इन्होंने कोई भी इसके रिगार्डिंग साथियों कोई भी न्यूस अब मेंली बात भई यही तक आती है कि आप लोग की नोडिक्वेशन कब आएगी साथियों ये वाली जो आप लोग की भरती थी ये 2019 से बता रखी है जे रामठाकुर जी ने अपने बजट में ठीक है तो भरती तो भाई जुरूर आएगी लेकिन भाई जो कैंड़ेट भाई ओरेज होगी है उनका क्या होगा भाई वो क्या फोरूम को अपलाई कर पाएंगे तो एज रिलेक्शेशन के रिगार्डिंग भी बहुत बड़ा सवाल है ठीक है कि क्या लेगी भाई स्टेप जे रामठाकुर जी की सरकार तो दोस्तों अब तो मैं आप लोग को बता दिता हूँ भरती तो आप लोग की आने ही वाली है तो भाई कहां पर रोक आ रही है कि क्यों नहीं आप लोग की भेवर्ती आ पा रही है साथ यूं इंटर्वू के रिगार्डिंग अभी तक इनका कोई भी निन्न नहीं आ पा रहा है कि इंटर्वू लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए तो दोस्तों अब मैंने अपने student से बात करता हूँ डेली जो हमारे डेली के student है वो बोलते हैं सर notification आ जाए बस ठीक है notification आ जाए बाकी ये करते रहें जो इन्होंने करना है ठीक है लेकिन notification आ जाए जिससे जो भी candidate भी overage हो रहे हैं वो forum को भी जल्दी से जल्दी apply कर दें ठीक है जब forum apply हो जाएंगे फिर कोई घबराने वाली बात नहीं रहेगी student अपनी preparation भी कर सकते हैं उनको कोई भी issue नहीं है ठीक है interview हो या फिर नहीं हो ठीक है इसमें कोई भी issue नहीं है गोर्मेंट खुद देख लेगी लेकिन साथियों अब आपके भी online forum apply तो होने चाहिए लेकिन मेरा मानना ये है कि आप लोगों के online forum इसी मंत स्टार्ट हो जाएंगे तो आप लोगों ने भी गवराना नहीं है simply channel से जुड़े रहना है वीडियो को like करना है और साथियों share जुरूर करें ठीक है ज़्यादा से ज़्यादा share करना है इस महीम को अगर और भी आप लोगों का भी sport दिखाए दिया तो और भी वीडियो ऐसी लेकर आएंगे वैसे तो हमारी भी live classes daily रात को 8 वजे चली हुई है YouTube और paid group भी भई हमारे चले हुई है तो आप लोगों ने simply जुड़े रहना है तो साथियों मिलते है नेक्स्ट वीडियो में एक जवरदस content के साथ I hope आप लोगों को वीडियो विल्कुल पसंद आई होगी आपकी बहुती request करने अबर ठीके वीडियो लेकर आए है तो आप लोगों ने भी अपना sport दिखाना है तो चली दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में